अपने विभाग के अंदर शुरू किया। जब हमारे विभाग पर उंगली उठ रहा था तो हमने उसको जब देखा कि इसका आवंटन कैसे हुआ है तो वो डिटेल आज देखिए सामने आया कि एक तारीख को प्रीतम, जो Tejashwi Yadav जी के पीएस हैं, उस समय इस विभाग के मंत्री वही थे और आज नेता प्रतिपक्ष हैं, आज भी शायद वही पीएस हैं।
जी,
फिर चार तारीख को उन्होंने तीन बार फोन किया प्रीतम, और सिकंदर कुमार के नाम से बुक कराया, अनुराग यादव उसमें ठहरे। इस तरह से सिकंदर, प्रीतम, तेजस्वी के साठ गांठ की उच्च स्तरीय तो जांच होनी चाहिए। और सिकंदर का लालू परिवार से से क्या घनिष्ठता है, रांची में जब लालू प्रसाद जी जेल में थे उसी समय से निकट आया।
लेकिन ये ये सिकंदर,
वो जल संसाधन विभाग में जेई कैसे बना, वहां से नगर विकास में जब Tejashwi Yadav जी नगर विकास के मंत्री बने तो फिर इसमें कैसे और कई जगह के प्रभाव प्रभार भी मिला, उनके प्रभाव भी बढ़ा। तो ये तमाम विषय पर जो सत्ता और रसूख के सहारे प्रतिभा का गला घोंटने का खेल हुआ है, इसकी तो उच्च स्तरीय जांच से ही स्पष्ट होगी।
लेकिन लेकिन देखिए देखिए सरकार आपकी थी, आपकी है, केंद्र में भी और बिहार के अंदर भी, तो आपकी सरकार क्या कर रही थी जब इतना बड़ा खेल चल रहा था? पेपर लीक तो आपके सिस्टम में ही हुआ है ना सर। मैं आपकी तमाम बातों से एग्री करता हूं, वो Tejashwi Yadav का पीएस था, उसने कॉल करा, उसने गेस्ट हाउस बुक कर लिया, लेकिन शासन तो आप ही का है। ये पेपर लीक का मामला तो आप ही के शासन का है।
मैं बता दूं कि मैं भी नेता प्रतिपक्ष रहा हूं और सत्ता में नेता प्रतिपक्ष सरकार के कैबिनेट मिनिस्टर का दर्जा में रहता है, उसका पावर, उसका रसूख उसी हिसाब से चलता है।
जी
ये साधारण विषय नहीं है, बड़ी गंभीर विषय है।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल मैं मैं एग्री करता हूं, साधारण विषय नहीं है।
और इस गंभीरता की
Tejashwi Yadav का रसूख होगा, बहुत बड़ा रसूख होगा, लेकिन मैं कह रहा हूं Tejashwi Yadav सरकार तो नहीं है, सरकार तो जेडीयू और भारतीय जनता पार्टी के है। Tejashwi Yadav का रसूख जो है वो सरकार से, इकबाल इस सरकार से तो बड़ा नहीं है।
विषय जब
यानी आप कह रहे हैं कि Tejashwi Yadav इस समय बिहार की सरकार से भी बड़े हैं।
तो विषय की गंभीरता को विषय की गंभीरता को लेके ही तो सरकार इतनी सजगता से एक्शन में है पूरी बात को जानने के लिए।
नहीं, पूरी बात आपने जान ली। आपने बोला कि उनके पीएस ने इस पेपर को लीक करवाया, वो शामिल था, उसने यादवेंद्र को बोला, सिकंदर को बोला। मैं पूरा खेल समझ रहा हूं। मैं पूछ रहा हूं कि वो पेपर वहां तक पहुंचा कैसे, उसको पहुंचाने वाला कौन था? Tejashwi Yadav के पीएस की आप जांच करें, Tejashwi Yadav की जांच करें, वो करे, लेकिन मैं ये विद्यार्थियों के लिए, अपने स्टूडेंट्स के लिए सवाल पूछ रहा हूं, वो पेपर वहां तक पहुंचा कैसे, उस गेस्ट हाउस तक वो पेपर पहुंचा कैसे जिसके जवाब लिखे गए?
ये जांच जांच पूरे पूरे जांच रिपोर्ट आने के पहले कुछ भी कहना उचित नहीं होगा। जांच रिपोर्ट आएगा तो बहुत प्रश्नों का जवाब आपको मिल जाएगा।
आप कह रहे हैं कि तेजस्वी, एक, एक दोबारा, एक दोबारा बात करते हैं इस बारे में। आप कह रहे हैं Tejashwi Yadav का पीएस था, उसने कमरा बुक कराया गेस्ट हाउस का, जिस कमरे के अंदर आंसर शीट को आंसर दिए गए, यही आप कह रहे हैं?
देखिए, मैंने सिर्फ जांच किया है।
रटवाए गए, रटवाए गए।
नहीं नहीं, देखिए मैं बता दूं कि मेरा जिम्मेवारी था कि वहां पर वो पहुंचा कैसे, आवंटन किसने किया, कौन लोग इसके पर्दे के पीछे थे, और ये सच का जो हमें मिला है हमने आप लोगों को वो सच से अवगत कराया है। बाकी काम जांच एजेंसी की है, वो जांच करके जो रिपोर्ट देंगे के,
पर्दे पर, पर, आपने पर्दे के पीछे की बात करी, नहीं बिल्कुल बिल्कुल आपकी बात से मैं डिप्टी उप मुख्यमंत्री साहब एग्री कर रहा हूं, लेकिन पर्दे के पीछे कौन है?
के नहीं, केंद्र केंद्र सरकार,
आपको कौन लगता है कौन है पर्दे के पीछे? ये पर्दे के पीछे कौन है? आज आप न्यूज 18 पे खुलासा कर दीजिए आर पार में, कौन है पर्दे के पीछे?
मैं तो बता दिया कि वो जांच वो जांच रिपोर्ट जांच रिपोर्ट आने दीजिए। सिकंदर प्रीतम तेजस्वी के मामले की जब जांच होगी तो आपके प्रश्नों का जवाब भी आएगा, और जो आप प्रतिभाओं के साथ जो गला घोंटने का खेल खेलते रहा है, ऐसे लोगों का भी हिसाब किताब केंद्र और राज्य सरकार चुकता करेगी।
लेकिन लेकिन हमने राष्ट्रीय जनता दल से भी बात करी सर, और उनका कहना है कि भारतीय जनता पार्टी झूठी कहानियां गढ़ रही है, गेस्ट हाउस की कहानी को अलग तरह से पेश किया जा रहा है ताकि बड़े लोग बचा सकें। क्यों आप इस आरोप को कैसे देखते हैं? आपकी सरकार भी बड़े लोगों को बचाना चाह रही है, आप कह रहे हैं कि पर्दे के पीछे बड़े लोग हैं, वो आप वो कह रहे हैं कि आप लोग बड़े लोगों को बचाना चाह रहे हैं, तो कहानी क्या है?
देखिए वहां
मैं अपने विद्यार्थियों के लिए सवाल पूछ रहा हूं सर, वो बहुत परेशान है, प्लीज दीजिए जवाब।
देखिए आर, आरोप लगाने के पहले प्रमाण जरूरी है और प्रमाण के लिए जांच जरूरी है।
जी।
तो हमने जो आया है हमने प्रमाण दिया है, इस प्रमाण पर जवाब देनी चाहिए ना। और ये लोग राजद की जो मानसिकता रही है अपराधी और भ्रष्टाचारी को संरक्षित करने का, प्रशिक्षित करने का, पोषित करने का, ये मानसिकता पर उनको बताना चाहिए कि आज उनका पीएस, आज सिकंदर और आज अनुराग प्रीतम Tejashwi Yadav से कैसे जुड़े हैं, लालू प्रसाद यादव के निकटतम कैसे हैं, उनके परिवार के साथ।
जी।
और देखिए बिहार को, बिहार को इन लोगों ने कैसे फजीहत में डाले हैं उसकी भी जांच सरकार गंभीरता से करे। जांच कमेटी जो अलग-अलग एजेंसी कर रही है।
सर, आप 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 जांच करवाइए, आप कार्रवाई करिए, आप जांच कराइए, कार्रवाई करिए। मेरा निवेदन है, लीपापोती मत कीजिएगा, क्योंकि ये जो पूरा मामला है ये छात्रों के भविष्य के साथ जुड़ा हुआ है। इसके साथ सिर्फ और सिर्फ सेंटिमेंट नहीं है, इनके साथ माँ-बाप का भविष्य भी है। एक विद्यार्थी का, एक स्टूडेंट का अगर भविष्य खराब होता है तो उसके साथ उसके माँ-बाप का भविष्य भी खराब होता है, पूरे परिवार का भविष्य भी खराब होता है।
मैं, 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 नहीं, मैं बता दूं, मैं, आप सही कह रहे हैं, मैं भी इनके साथ, मैं भी नेता प्रतिपक्ष रहा हूं और इस विषय पर बहुत गंभीर रहा हूं, क्योंकि बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करने का अधिकार नहीं, लेकिन बीमारी को दबा देकर दबा देना इससे काम नहीं। बीमारी की पूरी तहकीकात और छानबीन करके अस्थायी समाधान के लिए राज्य और केंद्र सरकार दोनों गंभीर है, इसीलिए हम लोग इतनी छानबीन और कार्रवाई कर रहे हैं।
जी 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 विजय सिन्हा जी, छानबीन करिए, कार्रवाई करिए, राजनीतिक रोटियां कोई ना सेके इस विषय के ऊपर। मैं आपको धन्यवाद देता हूं इस बड़े मौके पर हमारे साथ जुड़ने के लिए। विजय सिन्हा।
धन्यवाद।